दोस्तों, मेरे पास एक और यूनिक प्रोडक्ट आ चुका है। ये smartwatch है जो कि खास बच्चों के लिए बनाया हुआ है। ये next gen kids smart watch है। इसकी यूनिक चीज़ ये है कि इसमें सिम स्लॉट है, मतलब कि अगर आप चाहें तो इसमें सिम कार्ड डाल सकते हैं। 4G support के साथ में आता है। ये जो smartwatch है इससे आप calling भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं, कॉल को रिसीव भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, ये जो smartwatch है खास करके बच्चों के लिए बनाया हुआ है और ये पेरेंटल कंट्रोल्स के साथ में आता है। मतलब कि जो पेरेंट्स है वो बच्चों का जो एक्टिविटीज़ है उन्हें इस smartwatch के ज़रिए Monitor कर पाएंगे और ये काफ़ी एडवांस टाइप का भी है। चलिए चेक करते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या दिया हुआ है और ये जो smartwatch है इसे आप किस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चों को Monitor करने के लिए। देखते रहिए। ये है watchout कंपनी का एक और smartwatch जो कि खास करके kids के लिए बनाया हुआ है। ये 4G smartwatch है और जो की फीचर्स है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। टू वे वॉइस और वीडियो calling सपोर्ट करता है। इसमें टू मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया हुआ है, वन टच एसओएस फीचर के साथ में आता है, रिमूवल डिटेक्शन के भी साथ में आता है। जैसे कि मैंने कहा, ये जो smartwatch है खास करके kids के लिए बनाया हुआ है। ये रिमोट रिबूट सपोर्ट करता है, जीपीएस ट्रैकिंग इसमें दिया हुआ है। ऑफकोर्स ये आपके किड के जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है उसे भी Monitor करने वाला है। इसमें म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं आप ब्लूटूथ के ज़रिए। ये I P five four protection के साथ में आता है और इसमें फ़न गेम्स भी दिया हुआ है और बहुत सारे यूटिलिटीज़ के साथ में भी आता है। चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार से इसे पैक किया हुआ है। काफ़ी प्रीमियम टाइप की पैकिंग है और बॉक्स के अंदर ये है वो smartwatch. अगेन इसका जो लुक एंड फील है काफ़ी अलग है। इनफैक्ट बच्चों को ये काफ़ी पसंद आने वाला है। वॉच के अलावा बॉक्स में ये यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अलग-अलग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है और बॉक्स में ये चार्जिंग केबल भी दिया हुआ है, चार्जिंग डॉक जो कि अलग प्रकार का है। अगर आप वॉच की तरफ ध्यान दें तो जो चार्जिंग पॉइंट्स है यहाँ पर दिया हुआ है। अब ये जो smartwatch है दूसरे स्मार्ट वॉचेस के कंपैरिजन में काफ़ी अलग है। तो ये है watchout कंपनी का next gen kids smartwatch और इसे इस प्रकार से बनाया हुआ है कि जो kids हैं उन्हें खास करके ये काफ़ी पसंद आने वाला है। थोड़ा सा बल्कि डिज़ाइन है, लेकिन ये जो डिज़ाइन है इसे थोड़ा सा टफ टाइप का भी बनाता है। अलग-अलग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है और जो बिल्डअप फिनिशिंग है काफ़ी बढ़िया है। नीचे से ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। ये अपने यूनिक टाइप के चार्जर के साथ में आता है। यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, यहाँ पर दो बटन्स दिया हुआ है और यहाँ से यहाँ पर ये देखिए सिम स्लॉट दिया हुआ है। आप एक नैनो सिम डाल सकते हैं 4G support के साथ में, तो जो calling और रिसीविंग फंक्शनैलिटी है इसमें भी आ जाएगी। मतलब कि ये जो smartwatch है इसका उपयोग करके जो बच्चे हैं वो कॉल भी कर पाएंगे और कॉल को रिसीव भी कर पाएंगे। स्ट्रैप की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है जैसा कि आपको दूसरे स्मार्ट वॉचेस में मिलता है। प्लास्टिक की बॉडी है और यहाँ पर कैमरा भी दिया हुआ है, तो टू वे कम्युनिकेशन के लिए ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। चलिए सबसे पहले मैं आपको इस smartwatch के जो फीचर्स हैं, जो फीचर्स smartwatch में दिया हुआ है उसके बारे में बताता हूँ। ये जो बटन है इसे प्रेस करते ही ये देखिए इस प्रकार का डिफ़ॉल्ट वॉच फेस है, अगर आप चाहें तो इसे चेंज कर सकते हैं। ये वाला सेलेक्ट करते हैं, ये देखिए ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे तो आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं और नीचे से ऊपर स्वाइप करेंगे तो ये देखिए नोटिफिकेशन का ऑप्शन है। इन्हें खास करके kids यूसेज के लिए बनाया हुआ है, तो जो इंटरफेस है काफ़ी सिंपल टाइप का है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें गेम्स भी दिया हुआ है, कुछ बिल्ट इन गेम्स हैं, ये देखिए इस प्रकार के। तो जो किड है अगर चाहें तो ये जो गेम्स हैं इन्हें भी खेल सकते हैं। सिर्फ एक गेम नहीं बल्कि और भी कुछ गेम्स दिया हुआ है। ये देखिए, ये जो गेम्स है खास करके इस वॉच के लिए बनाया गया है और ख़ास करके बच्चों के लिए। वॉच का जो सेटअप है ये थोड़ा सा अलग प्रकार का है और उसके बारे में जानकारी आपको यूज़र मैनुअल में मिल जाएगी। तो ये एप्लीकेशन है और ये जो एप्लीकेशन है काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये जो smartwatch है खास करके kids के जो एक्टिविटीज़ है उन्हें Monitor कर सकते हैं, kids को भी ट्रैक कर सकते हैं, सेफ जोन्स बना सकते हैं। मतलब कि अगर किड उस रेंज के बाहर जाएगा, उस जोन के बाहर जाएगा, क्योंकि इस वॉच में बिल्ट इन जीपीएस दिया हुआ है, ट्रैकिंग आसानी से हो जाएगा। तो जैसे ही जो किड है जोन के बाहर जाएगा तो जो पेरेंट है उसे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फैमिली आप सेटअप कर सकते हैं, हिस्ट्री एग्जैक्टली पता चलेगा कि जो किड है वो कहाँ कहाँ पर गया था। अलार्म है, फ्रेंड्स, क्लास मोड दिया हुआ है, एक तरह से do not disturb. WiFi setup आप यहाँ से कर सकते हैं, केयर टाइम, कॉल लिमिट, क्योंकि ये एक 4G smartwatch है और अगर आप सिम का उपयोग कर रहे हैं तो जो किड है वो calling कर पाएगा, तो यहाँ से आप जो कॉल लिमिट है उसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर टेक ऑफ अलर्ट भी दिया हुआ है, तो अगर जो किड है इस वॉच को निकालता है तो जो पेरेंट्स है उन्हें नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो चैट फॉरबिडन का भी ऑप्शन दिया हुआ है क्योंकि ये जो smartwatch है इसमें बिल्ट इन कैमरा दिया हुआ है, वीडियो चैट पॉसिबल है, तो बहुत सारे जो कंट्रोल्स है वो पेरेंट्स कर पाएंगे। शट डाउन फॉरबिडन का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जो किड है अगर वो चाहे तो भी जो smartwatch है इसे ऑफ नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स दिया हुआ है, टाइम मैनेजमेंट का भी ऑप्शन दिया हुआ है। जो होम स्क्रीन है ये देखिए इस प्रकार का दिखता है और यहाँ से आप जो मेन फीचर्स है उसे कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ से आपको एग्जैक्टली पता चलता है कि जो लाइव लोकेशन है किड का वो कहाँ पर है। और ये जो चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं, यहाँ पर calling का ऑप्शन दिया हुआ है। वैसे इसमें मैंने सिम नहीं डाला हुआ है, लेकिन अगर सिम होता तो डायरेक्टली कॉल होता। और यहाँ पर स्टेप काउंट्स भी आपको पता चलेगा कि जो किड है उसके फिजिकल एक्टिविटीज़ के बारे में जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और ये हियरिंग ऑप्शन दिया हुआ है, ऑटोमेटिकली जो वॉच है उसे ये जो स्मार्टफोन है डायल करने वाला है। आप सुन पाएंगे कि आपका जो बच्चा है वो कहाँ पर है और जो एनवायरनमेंट है वहाँ पर जो आवाज़ें आ रही हैं वो कैसी है, ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि आपका जो बच्चा है वो क्या कर रहा है। वीडियो calling का भी ऑप्शन दिया हुआ है, उसका उपयोग करके मैं जो वॉच है उसे कॉल कर सकता हूँ। और जब किड पिकअप करता है तो ये देखिए इस प्रकार से मैं Monitor कर पाऊँगा। और वॉइस चैट का भी ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आपको एग्जैक्टली पता चल जाता है कि जो एक्टिविटीज़ है वो क्या कर रहा है, आपका बच्चा क्या कर रहा है।
उसने वॉच को निकाला है, ये देखिए यहाँ पर मुझे पता चल रहा है। और अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से वॉइस मैसेज भी भेज सकता हूँ। तो ये जो smartwatch है ये I P five four certified है और इसे आप वीडियोज़ और वॉइस कॉल्स के लिए भी उपयोग कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये भी एक यूनिक प्रोडक्ट है जिसका उपयोग करके आप अपने बच्चों का जो एक्टिविटीज़ है उन्हें ट्रैक कर पाएंगे। वैसे ये जो प्रोडक्ट है ये इतना सस्ता नहीं है, इसका प्राइसिंग है ten thousand nine hundred and ninety nine rupees. Link जहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये smartwatch आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।